देश भर में फैली संजे लीला भनशाली की फिलम पद्मावती की विरोध की जिंगारी चितौर से होते हुए अब धरमशाला में भी पहुँच गई है फिलम पद्मावती को लेकर राजपूतों में बढ़ता आक्रोश धीरे धीरे तेज होता जा रहा है शांत पद्मावती की विरोध तेज हो चुका है और इसके विरोध में धरमशाला में राजपूत समदाय सडकों पर उतराया है और संजे लीला भनशाली के विरोध में जम कर नारिवासी करते हुए इस फिलम को पूरी तरह से बैन करने की मांग उठाई है राजपूत कल्यान सबा हिमाचल परदेश के बैनर तले धरमशाला में विरोध सबरोप राजपूत समदाय के लोगों पर राजपूत विरांगनाओने हाथों में तलवार लहराते हुए सही समारक से लेकर कोत बाली वजार तक हजारों की संख्या में रैली निकाली वो जिलाधीस के माध्यम से महा महीम रास्टरपती रामनात कौविन परधान मंतरी नरेंदर मोदी वो मुख्या मंतरी वीवद सिंग को ग्यापन भेज कर अन्य परदीसों की भांती हिमाचल में भी पदमावती फ पूजनीय महारानी को अलाओ दिन खिलजी के साथ प्रेम में मुद्रा में दर्शाया गया है जो कि ना केवल उस राजपूत विरांगना की उजवल चरित्र पर प्रहार है बलकि राजपूत विरांगनाओं का सामुहिक अपमान भी है राणा ने कहा कि राजपूत समाज मह देशित नहीं होने देंगे करते हैं, जारा स्माज मारे साथ है, जारा समास्वाज मारे साथ हैं इस COM को रहे बाते हैं. और मादनिया मुक्या मंत्री से मांग करते हैं कि माचल प्रदेश में ये फिल्म देन की जाए है हमने सीज मार्क से लेकर के कोदबाली पजार तक ये समरो रैली नकाली है और ये हम मेमरंडम जो है मादनिया महामीम प्रदान मंत्री मोदे को और प्रेजिटन्ट ऑफ इंडिया को जिला दीश के मार्पत बेज रहे हैं और ये मांग कर रहे हैं कि फिल्म जो है सारे भारतमस में नहीं चलनी चाहिए प्रद की जाए